ऑस्कर 2022 का सबसे विवादित मुद्दा विल स्मिथ द्वारा क्रिस रॉक को मारा गया थप्पड़। क्रिस रॉक ने क्रिस रॉक ने विल स्मिथ की पत्नी के बारे में कुछ बातें कह दी थी, मजाक में कही थी, लेकिन विल स्मिथ को अच्छा नहीं लगा। विल स्मिथ स्टेज पर गए और क्रिस रॉक को सबके सामने थप्पड़ मारा। सोचो ऑस्कर में और पूरी दुनिया देख। आप सभी का स्वागत है Competition Community के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर national international current affairs series में। मैं मयूर कस्तूरी आपका स्वागत करता हूं और हम लोग बिना टाइम वेस्ट किए 24, 25, 26 और 27 सितंबर के राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो भी महत्वपूर्ण घटनाएं हुई उनको हम लोग देखने वाले हैं। चलें तो इस सीरीज में हमने एक वीडियो पहले डाली थी और अब हम लोग 24, 25, 26, 27 सितंबर के Current Affairs देख रहे हैं। सबसे पहले लास्ट क्लास के Current Affairs को रिवाइज करेंगे। लास्ट क्लास में हमने सबसे पहला, देखो मैं रिवीजन पर इसलिए फोकस देता हूं, अगर रिवीजन नहीं करेंगे तो आगे पार्ट पीछे सपाट वाली कहानी हो जाएगी कि हम लोग बस आगे का करते जा रहे हैं और पीछे क्या हुआ भूलते जा रहे हैं, इसलिए रिवीजन बहुत जरूरी है। तो प्रीवियस वीडियो के जो हमने Current Affairs देखे थे उनको बिल्कुल तेजी से रिवाइज करेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन लास्ट क्लास में था, हाल ही में किसने ग्रीन फिन्स हब लॉन्च किया है? ग्रीन फिन्स हब मैंने आपको बताया था यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम यानी संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम का ये प्रोग्राम था, जिसके अंतर्गत जो प्रवाल भित्तियां यानी कोरल रीफ होती है उनको बचाने के लिए और साथ साथ टूरिज्म को भी रखने के लिए, मतलब टूरिज्म भी हो लेकिन कोरल रीफ को हार्म भी ना हो, तो ऐसा करने के लिए यूएनईपी ने कुछ गाइडलाइंस, कुछ दिशा निर्देश बनाए, वही ग्रीन फिन्स हब प्रोग्राम कहलाते हैं। यानी कि जो टूरिस्ट वहां पर जाएं उनको क्या क्या सावधानियां बरतनी चाहिए ताकि कोरल रीफ भी खराब ना हो, है ना, प्रवाल भित्तियां खराब ना हो, उनका रंग भी ना जाए। तो यही है आपका ग्रीन फिन्स हब प्रोग्राम जो कि किसका है, यूएनईपी का प्रोग्राम है। सेकंड बात करते हैं, भारत की पहली सेमीकंडक्टर प्रोडक्शन फैक्ट्री। सब मैं प्रीवियस क्लास का रिवीजन करवा रहा हूं, तो ऐसा मत सोचना हम लोग तेज चल रहे हैं, ये प्रीवियस क्लास का रिवीजन है। तो ग्रीन फिन्स हब के बाद दूसरा क्वेश्चन है भारत की पहली सेमीकंडक्टर फैक्ट्री। तो पहली सेमीकंडक्टर प्रोडक्शन फैक्ट्री कहां पर, गुजरात में स्थापित की गई। तो मैंने आपको ये बात बता दी कि वेदांता ग्रुप और जो ताइवान की कंपनी है फॉक्सकॉन इंटरनेशनल, वो लोग मिलकर ये बना रहे हैं। क्या बना रहे हैं, सेमीकंडक्टर फैक्ट्री। सेमीकंडक्टर यानी कि सिलिकॉन, जर्मेनियम वगैरह। तो हमारा जो इलेक्ट्रॉनिक सामान होता है उसमें सिलिकॉन चिप्स लगी रहती है, यानी सेमीकंडक्टर का इस्तेमाल होता है। और अभी करंटली बहुत ज्यादा शॉर्टेज चल रही है सेमीकंडक्टर्स की इंटरनेशनल मार्केट में, और अच्छा है कि हमारे यहाँ पर एक फैक्ट्री लग रही है, क्योंकि अभी तक हम लोग ये पूरी चीज इंपोर्ट करते हैं, ताइवान, साउथ कोरिया, चीन जैसे देशों से इंपोर्ट करते हैं। अब हमारे यहाँ पर भी फैक्ट्री लगेगी, बहुत अच्छा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है Knight of the Legion of Honour, जो कि फ्रांस का सबसे बड़ा जो सिविलियन ऑनर है, जो सबसे बड़ा नागरिक सम्मान है, तो ये किस भारतीय को दिया गया है? तो स्वाति पीरामल जी को दिया गया है। कौन सा दिया गया है? तो हमने क्या बोला, Knight of the Legion of Honour किसको दिया गया है? स्वाति पीरामल, जो कि पीरामल ग्रुप है फार्मास्यूटिकल का, दवाइयों का, उसकी वाइस चेयरपर्सन है ये, और इनको दिया गया। इससे पहले हमने देखा शशि थरूर साहब को भी इसी साल ये Knight of the Legion of Honour सम्मान मिला। शशि थरूर से पहले कई लोगों को मिला है, लता मंगेशकर जी को भी मिल चुका है। लता मंगेशकर जी का इसी साल 6 फरवरी 2022 को क्या हो गया, निधन हो गया। लता मंगेशकर जी को भारत रत्न से भी सम्मानित 2001 में किया गया था, यह भी बात मैंने लास्ट क्लास में बताई थी। लेकिन अभी किसको मिला है Knight of the Legion of Honour? तो स्वाति पीरामल जी को मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? 17 सितंबर 2022 को भारत का पहला स्वच्छ सुजल प्रदेश घोषित किया गया है। स्वच्छ और सुजल दो अलग अलग शब्द हैं। मैंने आपको ये बात अच्छे से बताई कि स्वच्छ मतलब होता है खुले में शौच से मुक्ति, तो वो स्वच्छ जगह कहलाती है, वो स्वच्छ शहर, स्वच्छ जिला या स्वच्छ प्रदेश कहलाएगा, खुले में शौच से मुक्ति यानी ओपन डिफिकेशन फ्री। जबकि जो सुजल शब्द है, जो सुजल शब्द है उसका क्या मतलब है? हर घर जल। तो सुजल मतलब है कि हर घर जल, हर घर जल, तो ये दो अलग अलग शब्द हैं। तो इंडिविजुअली बात करें तो दोनों प्रकार से हमारे पास अलग अलग कैटेगरी में तो उपस्थित हैं प्रदेश, यानी ऐसे भी प्रदेश है जो कि खुले में शौच मुक्त है पूरी तरीके से, और ऐसे भी प्रदेश मौजूद हैं जो कि हर जल, हर घर जल है। लेकिन दोनों चीजें एक जगह पर हो ऐसा अभी तक कोई नहीं था। यानी ऐसी कोई जगह जहां पर हर घर जल भी हो और खुले में शौच मुक्त हो, तो ये कॉम्बिनेशन सबसे पहला आया है अंडमान और निकोबार। तो इसका सही जवाब हमने लास्ट क्लास में क्या देखा? अंडमान निकोबार। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश की पहली डिजिटल एड्रेस सिटी होगी। डिजिटल एड्रेस इंदौर की यहां पर बात हो रही है। मैंने आपको ये बात बड़े अच्छे से बताई कि डिजिटल एड्रेस का क्या मतलब है। तो अब यहां पर एक ऐप है जिसका नाम है पता, उसने ये बोला है कि भाई जो भी इंदौर के लोग हैं, आप अपना अपना जो घर का एड्रेस है, आपके आसपास जो लैंडमार्क है, कोई बैंक है, कोई रेस्टोरेंट, कोई होटल जो घर के आसपास है, वो पूरी डिटेल, आपका पूरा एड्रेस और पूरी डिटेल आप एक बार हमारी ऐप पर डालो, हम आपको एक कोड देंगे और फिर यही कोड बस आपको जीवन भर किसी भी डिलीवरी बॉय को देना है। आपको पूरा एड्रेस बताने की बार बार जरूरत नहीं है, बस आप अपना ये कोड जो हम पता ऐप आपको देगी, यही कोड आपको उस व्यक्ति को देना है। उस व्यक्ति के पास भी पता ऐप होनी चाहिए और उसकी वजह से फिर क्या होगा कि उसको भी आसानी होगी, बस वो कोड आपका एंटर करेगा और उसको पूरा आपका एड्रेस दिख जाएगा। अन्यथा क्या होता है, हर बार आपको जोमेटो या अमेजॉन, फ्लिपकार्ट वालों को पूरा पूरा एड्रेस बताना पड़ता है कि मैं यहां यहां पर मौजूद हूं। अगर सभी के मोबाइल में ये ऐप होगी, बस आपको एक कोड देना है, वो कोड से आपके पूरे घर की एड्रेस की इंफॉर्मेशन सामने वाले डिलीवरी बॉय के पास पहुंच जाएगी। तो ये इंदौर में, इंदौर में डिजिटल एड्रेस की व्यवस्था शुरू की होने वाली है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्या क्वेश्चन है। तो देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि हाल ही में किस देश ने सातवें पूर्वी आर्थिक मंच की मेजबानी की है। पूर्वी आर्थिक मंच का क्या मतलब है? पूर्वी यानी ईस्टर्न इकोनॉमिक फोरम। तो ईस्टर्न इकोनॉमिक फोरम, तो मैंने लास्ट क्लास में आपको बड़े अच्छे से डिटेल में बात बताई थी कि ये जो फार ईस्ट वाला रीजन है, ये जो फार ईस्ट वाला रीजन है, ये जो फार ईस्ट वाला रीजन आपको दिख रहा है, ये वो क्षेत्र है जहां पर अनएक्सप्लोर्ड, ये अभी तक अनएक्सप्लोर्ड रहा है। यहां पर बहुत ज्यादा प्राकृतिक गैस, यहां पर हीरा, यहां पर लकड़ी, यहां पर मछली, यहां पर तेल, यहां पर सब मौजूद है, लेकिन ये निकाला नहीं गया है क्योंकि इस क्षेत्र में बहुत ठंड रहती है और यहाँ की जो कंडीशंस होती हैं काम करने लायक नहीं है। लेकिन इसलिए ईस्टर्न इकोनॉमिक फोरम बनाया गया ताकि चीन, Japan, Bharat, South Korea, Russia, ये सब मिलकर इस क्षेत्र में निवेश करें। और हाल ही में इस ईस्टर्न इकोनॉमिक फोरम की मेजबानी किसने की थी? तो व्लादिवोस्तोक, जो कि रशिया का एक शहर है, इसने मेजबानी की थी, यानी रूस ने मेजबानी की थी। तो इसका सही जवाब क्या है? इसका सही जवाब है रूस। तो सही जवाब क्या है? रूस ने इसकी मेजबानी की थी। इससे पहले भी मैंने मार्क कर दिया ना इंदौर, हाँ, तो इससे पहले वालों में भी मैंने मार्क कर दिया, अंडमान निकोबार सही है। और भी देख लेते हैं, बिल्कुल स्वाति पीरामल जी को मार्क कर दिया है मैंने। इससे पहले हमने बोला गुजरात, ये हो गया आपका सेमीकंडक्टर फैक्ट्री, और फिर मैंने बोला संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम, ठीक है। तो ये अभी तक हमारी बात हो गई। अब हम लोग जल्दी से आगे का क्वेश्चन देख लेते हैं।
तो देखिए हमारा आगे का क्वेश्चन क्या है, फिर हम लोग आज के नए नए क्वेश्चंस को भी रिवाइज करेंगे। चलें, तो सबसे पहले हमने बोला इंडिया डिस्क्रिमिनेशन रिपोर्ट 2022 किसने जारी की है, ये भी लास्ट क्लास में हमने देखा था। तो इंडिया डिस्क्रिमिनेशन रिपोर्ट 2022 जारी की है ऑक्सफैम इंडिया ने। ऑक्सफैम इंडिया ने क्या बताया कि कई ऐसे वर्ग हैं जिनके साथ अभी भी भेदभाव हो रहा है, जहां पे जो उनने बोला कि महिलाएं हैं, बच्चे हैं, एस सी एस टी समुदाय के लोग हैं, किन्नर हैं, या जो बुजुर्ग लोग हैं, या जो दिव्यांगजन हैं, ये सब वो लोग हैं जो हाशिए का समुदाय होता है, जो मार्जिनलाइज्ड सोसाइटी होती है, इनके साथ अभी भी भेदभाव है, ऐसा ऑक्सफैम इंडिया ने अपनी डिस्क्रिमिनेशन रिपोर्ट में बताया। लास्ट क्लास में हमने जो क्वेश्चन एक और देखा वो ये था कि जो शंघाई सहयोग संगठन एससीओ है उसकी पहली पर्यटन और सांस्कृतिक राजधानी किसे नामित किया गया है, तो किसे नामित किया गया है, वाराणसी को नामित किया गया। ये वाली बात मैंने आपको बता दी थी। मैंने आपको ये भी बताया शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन जो है वो अगले साल 2023 में उसकी मेजबानी भारत करेगा, यानी अगला वो जो समिट होगा, अगला जो इवेंट होगा वो भारत में होगा, अगला अधिवेशन भारत में होगा और भारत ही अगले साल इसका चेयरमैन भी है। और क्या वाराणसी को क्या घोषित किया गया है, तो वाराणसी को घोषित किया गया टूरिज्म और कल्चरल कैपिटल, यानी कि आपका पर्यटन और सांस्कृतिक राजधानी। नेक्स्ट बात करें, नवंबर 2022 में कौन सा देश चंद्रमा पर अपना पहला रोवर राशिद भेजेगा, ये हमारी बात हो गई थी। राशिद को यूनाइटेड अरब एमिरेट्स यानी संयुक्त अरब अमीरात भेजेगा, है ना। और किससे भेजेगा, तो जो स्पेसएक्स कंपनी है एलॉन मस्क की, उनका एक रॉकेट है फैल्कन 9, उसके द्वारा ये भेजेगा। चलो ये भी हमने डिस्कशन कर लिया था। 19 सितंबर 2022 को आईएनएस अजय को कहां से सेवामुक्त किया गया है, मुंबई से सेवामुक्त किया गया है। 32 वर्ष इसने सेवा दी और ऑपरेशन तलवार जो कि कारगिल में नौसेना का ऑपरेशन था, ऑपरेशन तलवार, उस ऑपरेशन तलवार में भी आईएनएस अजय की भूमिका थी। तो ऑपरेशन तलवार में भी इसकी भूमिका थी और इसने 32 साल सेवा दी है, लेकिन अब इसको डीकमीशन कर दिया गया है, रिटायर कर दिया गया है, है ना, मुंबई से रिटायर किया है। अब हम देखेंगे Current Affairs, यानी 24 सितंबर से 27 तारीख के जो Current Affairs अब हम लोग उसको शुरू करेंगे। तो ये बिल्कुल आज का पहला हमारा क्वेश्चन देखो क्या है, 19 सितंबर 2022 को किसने सैफ महिला फुटबॉल चैंपियनशिप का खिताब जीता है? तो सैफ वुमेन्स फुटबॉल चैंपियनशिप का खिताब किसने जीता है, क्वेश्चन आपसे बोलता है। मैं आपको बता दूं ये जो इवेंट है आज तक भारत ही भारत जीतता था, 5 बार इससे पहले जब हुआ तो भारत ने जीता है, आज तक कोई और विजेता नहीं रखा। तो 2010 से ये सैफ वुमेन जो फुटबॉल चैंपियनशिप है ये आयोजित होना शुरू हुई, हर दो-दो साल में इवेंट होता है और भारत ही ने आज तक हमेशा जीता था, 5 एडिशन लगातार। लेकिन जो छठवां एडिशन अभी हुआ है उसमें कौन जीता है, तो बांग्लादेश जीत गया है। अब अच्छा नहीं खेल रही हमारी इंडियन टीम, कहीं पर भी देखो, इस बार एशिया कप हुआ, एशिया कप में भी हमको श्रीलंका ने हरा दिया, पाकिस्तान ने हरा दिया, दिल पे लग गई बात, और श्रीलंका ने हरा दिया। और यहां पर देखो, यहां पर भी हम लोग बांग्लादेश से हार गए, तो बांग्लादेश से हार गए। देखो इधर ध्यान देंगे तो ये बांग्लादेश की जो महिलाएं हैं पहली बार ये इवेंट जीती, तो इनका बड़ा ही भव्य स्वागत बांग्लादेश में किया गया और निश्चित रूप से करना भी चाहिए था, इतनी बड़ी बात है, उनके लिए बहुत अच्छी उपलब्धि है। हम लोग 5 बार लगातार जीते लेकिन हम लोग हार गए इस बार, चलो अच्छी बात है, कोई दूसरा कॉम्पिटिटर भी है, ऐसा भी नहीं होना चाहिए कि कोई जगह पर केवल हम ही हम जीत रहे हैं तो भी खेलने में मजा नहीं आता। तो बांग्लादेश की महिलाओं ने बहुत अच्छा प्रदर्शन किया है। तो सैफ यानी दक्षिण एशियाई जो देश इसमें शामिल होते हैं, क्योंकि इसका फुल फॉर्म क्या है, तो इसका फुल फॉर्म है South Asian Football Federation SAFF. और यहाँ पर जो दक्षिण एशिया के देश हैं वो शामिल होते हैं। कौन से खेल से संबंधित है ये, तो ये फुटबॉल से संबंधित है। 2010 में ये इवेंट शुरू हुआ था और अभी तक पांच एडिशन हो गए, पांचों किसने जीते, भारत ने जीते। अभी जो छठवां एडिशन था वो किसने जीता, वो बांग्लादेश ने जीता। अच्छा, फाइनल में बांग्लादेश और नेपाल का मैच हुआ, भारत पहले ही आउट हो चुका था, तो बांग्लादेश और नेपाल का मैच हुआ जिसमें बांग्लादेश फाइनली जीता है। तो देखो हम लोग बांग्लादेश के आ, हम लोग फाइनल तक भी नहीं पहुंचे, तो ये थोड़ी सी बुरी बात है भाई। तो फाइनल तक तो पहुंचना था। विजेता बांग्लादेश, उप विजेता नेपाल। और किसको मिला है गोल्डन बूट, तो गोल्डन बूट किसको मिला है, गोल्डन बूट किसको मिला है, तो सबीना खातून। गोल्डन बूट उस व्यक्ति को मिलता है जिसका प्रदर्शन सबसे अच्छा हो, सबसे ज्यादा गोल जिसने दागे हो। तो सर्वश्रेष्ठ प्लेयर का अवार्ड जीता है सबीना खातून, जो कि बांग्लादेश की कप्तान है, तो ये वहां की विराट कोहली है, बहुत अच्छा इन्होंने परफॉर्म किया है। चले, तो गोल्डन बूट किसको मिला है, सबीना खातून को मिला है, बांग्लादेश की है। उन्नीस से चौबीस सितंबर दो हज़ार बाईस को अखिल भारतीय पुलिस जूडो क्लस्टर दो हज़ार बाईस कहां आयोजित हुआ? अखिल भारतीय जूडो क्लस्टर। पहली बात, नाम से कंफ्यूज नहीं होना है। यहां पर भले ही लिखा है जूडो क्लस्टर, लेकिन ऐसा नहीं कि बस जूडो ही खिलाया जाता है। यहां पर इस पर्टिकुलर चैंपियनशिप में भारत की जो राज्यों की जो पुलिस है और जो सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स है, यानी कि केंद्रीय जो सशस्त्र जो पुलिस फोर्स है, वहां के भी लोग पार्टिसिपेट करते हैं। और इसमें जूडो, इसमें कराटे, इसमें फेंसिंग, फेंसिंग यानी तलवारबाजी, फेंसिंग यानी तलवारबाजी, ताइक्वांडो, इसके अलावा जिम्नास्टिक, वुशु, अलग अलग प्रकार के जो गेम्स हैं मार्शल आर्ट वाले, वो सब खिलाए जाते हैं। भले ही नाम जूडो है लेकिन खिलाए सब जाते हैं, तो इस जूडो से कंफ्यूज नहीं होना है। तो सारे गेम अलग अलग मार्शल आर्ट के खिलाए जाते हैं। और मैंने आपको बता दिया इसमें सेंट्रल फोर्सेस भी हिस्सा लेती हैं, सेंट्रल पुलिस फोर्सेस भी और स्टेट पुलिस फोर्सेस भी। जो सेंट्रल पुलिस फोर्स है, अगर आपने सुना हो, जैसे कि सीआईएसएफ, जैसे सीआरपीएफ, इसके अलावा बीएसएफ। बीएसएफ कई लोगों को गलतफहमी है कि बीएसएफ सेना है, गलत। बीएसएफ यानी बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स सेना थोड़ी ना है, सेना यानी आर्मी अलग होता है, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स तो केंद्रीय पुलिस फोर्स का हिस्सा है। बीएसएफ, असम राइफल्स, तो सीआरपीएफ, सीआईएसएफ, बीएसएफ, असम राइफल्स, इसके अलावा सशस्त्र सीमा बल, इंडो तिब्बतन बॉर्डर पुलिस जिसको हम कहते हैं, और नेशनल सिक्योरिटी गार्ड, ये सब आपकी केंद्रीय पुलिस फोर्स है। मैंने देखो यहां पे आपके लिए उनको एक जगह पर लिख दिया है, परेशान नहीं होना है। जो भी मैंने नाम लिखे हैं ये सब आपको यहां पर मिल जाएंगे। तो ये है आपकी सेंट्रल फोर्सेस, है ना। ये वैसे भी आपको मालूम होना चाहिए कि ये सेंट्रल फोर्सेस कौन कौन सी हैं और इन सब ने हिस्सा लिया है, किसमें हिस्सा लिया है। तो ये जो इवेंट है all India police judo cluster, इसमें हिस्सा लिया है। तो देखते हैं तो कहां पर आयोजित हुआ, नई दिल्ली में आयोजित हुआ, सेवेंथ एडिशन था और नई दिल्ली में इंदिरा गांधी स्टेडियम में आयोजित हुआ। कौन है इसका ऑर्गेनाइजर, तो ऑर्गेनाइजर कौन है, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल यानी सीआईएसएफ। तो सीआईएसएफ ने ऑर्गेनाइज किया, पूरा इवेंट उन्होंने ऑर्गेनाइज किया और उन्होंने हिस्सा भी लिया है, है ना। नेक्स्ट बात करें, इकतालीस टीमों ने अलग अलग जगहों से भाग लिया है और शुभारंभ अनुराग ठाकुर जो खेल मंत्री भारत सरकार के हैं, ये है अनुराग ठाकुर। तो ये जो अनुराग ठाकुर साहब है, ये खेल मंत्री भारत सरकार के हैं, इन्होंने इसमें हिस्सा लिया है, ये भी हमने अच्छे से देख लिया। मुझे उम्मीद है कि यहां तक आप मेरे साथ बने हुए हो, ठीक है ना, अनुराग ठाकुर साहब। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर जल्दी से आएंगे, मुझे उम्मीद है यहां तक कोई दिक्कत नहीं है। उन्नीस सितंबर दो को किस राज्य ने, अभी हम लोग इसको भी रिवाइज करेंगे ना एंड में, जो आज हम नए क्वेश्चन देख रहे हैं। 19 सितंबर 2022 को किस राज्य ने CM the HESI web portal launch किया? बिल्कुल परेशान नहीं होना, एक वेब पोर्टल जिसका नाम क्या है, CM the HESI, CM the HESI इसका नाम है। अब मैं आपको इस वेब पोर्टल के बारे में थोड़ी जानकारी दे दूं तो जो CM the HESI web portal है, तो ये असल में इस शब्द का मतलब है इन्फॉर्म दी सीएम, तो सीएम को बताओ। असल में ये है मणिपुर के सीएम साहब, और मणिपुर के जो सीएम साहब हैं, जो बीरेंद्र कुमार साहब हैं, इन्होंने ये स्कीम शुरू की है जिसके अंतर्गत लोग या तो वेब के माध्यम से या इस नंबर पर फोन करके अपनी भ्रष्टाचार संबंधी शिकायतें रजिस्टर कर सकते हैं। तो कुल मिला के आपको बस फोन लगाना है कि फलाना फलाना व्यक्ति या ये जो सरकारी व्यक्ति मुझसे रिश्वत मांग रहा है, आप इस नंबर पे इसकी जानकारी दोगे। ऐसा यहाँ के मणिपुर के जो सीएम साहब है उन्होंने योजना निकाली है। तो देखो क्या है, सबसे पहली बात हमने बोला मणिपुर के सीएम है ना, उन्होंने ये स्कीम शुरू की है, बीरेन्द्र सिंह साहब। उद्देश्य, इस कार्यक्रम में मणिपुर के लोग हेल्पलाइन नंबर पर डायल कर सीधे अपनी समस्या दर्ज करा सकते हैं, भ्रष्टाचार संबंधी समस्याएं, और सीएम के साथ सुझाव साझा कर सकते हैं। लोगों की समस्या के समाधान हेतु भ्रष्टाचार संबंधित जानकारी भी उनको दी जाएगी। तो जब वो फोन करेंगे तो निश्चित रूप से जो उठाएगा फोन वो बताएगा कि क्या करो, आगे की कार्रवाई क्या है, है ना। तो वो सारी चीजें यहां पर होंगी। तो इस प्रोग्राम का नाम क्या है, सीएम द हेसी। तो सीएम द हेसी मणिपुरी भाषा में, आप सोचो कि इसका मतलब क्या है, तो मणिपुरी भाषा में ये है, पूरी लिखी हुई चीज है, इसका मतलब है इंग्लिश में टू इन्फॉर्म दी सीएम, यानी सीएम को सूचना देना। ठीक है, तो उससे परेशान नहीं होंगे। नेक्स्ट चीज पर अब हम लोग जल्दी से आएंगे। देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, कौन सी फिल्म को पंचानवे अकादमी पुरस्कारों 2023 में सर्वश्रेष्ठ अंतर्राष्ट्रीय फीचर फिल्म श्रेणी में भारत की आधिकारिक प्रविष्टि के रूप में शामिल किया गया? देखो ऑस्कर्स में क्या होता है, अलग अलग देश अपनी पिक्चरों को भेजते हैं जो उनकी नजरों में बेस्ट होती है। अब इंडिया ने एक पिक्चर को ऑस्कर 2023 के लिए नामित किया कि भारत की तरफ से ऑफिशियल एंट्री वो होगी। फिर वहां ऑस्कर में जो जजेस बैठे रहते हैं वो उसको देखेंगे, जूरी जो होती है वो देखती है और फिर वो सिलेक्ट करती है। तो भारत ने किस फिल्म को चुना है, क्वेश्चन ये पूछता है, क्या छेलो शो, क्या ट्रिपल आर या आर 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 या के जी एफ टू या कश्मीर फाइल्स, किसको चुना है? तो इसका सही जवाब है छेलो शो को चुना है। अब इसमें कड़ी कभी बहुत सारे विवाद भी हुए। जो छेलो शो पिक्चर है ये गुजराती भाषा की पिक्चर जरूर है, मगर पहला विवाद जो इससे संबंधित है, जो लोग खफा हैं कि इसको क्यों भेजा, सोशल मीडिया पे ये बात चल रही है कि भाई कश्मीर फाइल्स को भेजते, आरआरआर को भेजते, बड़ी जबरदस्त है, लेकिन आरआरआर तो बहुत शानदार है, मैंने भी पर्सनली देखी, बहुत अच्छी मूवी लगी। तो लोगों का कहना है उसको भेजो। खैर लोग तो सोशल मीडिया पे बहुत कुछ कहते हैं। अब ये मूवी के खिलाफ क्या क्या बातें जा रही हैं, सबसे पहला, ये मूवी भले ही गुजराती भाषा में है लेकिन इसमें बहुत सारे लोग जिन्होंने काम किया है वो भारतीय नहीं है, प्रोड्यूसर भी भारतीय नहीं है। तो कुल मिला के लोग बोल रहे हैं यार ये तो भारतीय फिल्म है ही नहीं, आप इसको क्यों भेज रहे हो। दूसरी बात, इस पिक्चर के सामने जो विवाद है वो ये है कि उन्नीस सौ अट्ठासी में एक इटालियन फिल्म आई थी पैराडीसो, और उस फिल्म के बहुत सारे सीन और स्टोरी इस फिल्म में लिए गए हैं, और इसलिए बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि अरे कॉपीड फिल्म को आप कैसे, अच्छा वो जो उन्नीस सौ की पैराडीसो फिल्म है ना, उसने ऑस्कर जीता था, इसलिए लोग बोल रहे हैं कि एक ऑलरेडी ऑस्कर जीती हुई फिल्म पर आधारित स्टोरी पर आपने एक फिल्म बना दी और उसको आपने ऑस्कर में भेज दिया, तो ये थोड़ी ना कोई बात हुई, बिल्कुल एक फ्रेश ओरिजिनल स्टोरी होनी चाहिए। तो कुल मिला के कुल मिला के इस चक्कर में इसके साथ विवाद है, मगर इंडिया की ऑफिशियल एंट्री क्या है, छेलो शो है। तो ये मैंने आपको बता दिया, जो ऑस्कर अवार्ड है वो उन्नीस सौ उनतीस में शुरू हुए और ये लॉस एंजलिस में दिए जाते हैं। लॉस एंजलिस जो अमेरिका में है वहां दिए जाते हैं, और वहां पे कहां दिए जाते हैं, डॉल्बी थिएटर। तो लॉस एंजलिस जो अमेरिका में है वहां पर डॉल्बी थिएटर है और वहीं पर उन्नीस सौ उनतीस से ये अवार्ड दिए जा रहे हैं, है ना। मतलब बीच में बीच बीच में शुरुआत में चेंजेस इधर उधर हुई, अब दो हज़ार दो से तो नियमित रूप से लॉस एंजलिस में देते हैं, बीच बीच में इधर उधर जगह बदली थी, लेकिन आपको दिमाग में रखना है लॉस एंजलिस यूएसए, क्योंकि अब बिल्कुल ये फिक्स है। नेक्स्ट बात करें, अभी जो एडिशन होगा वो पंचानवे वाला एडिशन होगा, नाइन्टी फिफ्थ एडिशन होगा दो हज़ार तेईस वाला। और भारत की तरफ से छेलो शो जो पिक्चर है वो गई है, इसके डायरेक्टर कौन है, पैन नलिन। तो छेलो शो जो मूवी है इसके डायरेक्टर कौन है, पैन नलिन इसके डायरेक्टर है। सबसे जो विवादित मुद्दा था, ध्यान से मेरी बात सुनिएगा, सबसे विवादित मुद्दा कौन सा था ऑस्कर दो हज़ार बाईस का? तो अगर आप लोग न्यूज से जुड़े रहते हो, ऑस्कर दो हज़ार बाईस का सबसे विवादित मुद्दा विल स्मिथ द्वारा क्रिस रॉक को मारा गया थप्पड़। क्रिस रॉक ने क्रिस रॉक ने विल स्मिथ की पत्नी के बारे में कुछ बातें कह दी थी, मजाक में कही थी, लेकिन विल स्मिथ को वो अच्छा नहीं लगा। विल स्मिथ स्टेज पर गए और क्रिस रॉक को सबके सामने थप्पड़ मारा। सोचो ऑस्कर में, और पूरी दुनिया देख रही है, टीवी पे जा रहा है, और इनने कोई परवाह नहीं की और इनने थप्पड़ मार दिया। ये होता है जबरदस्त और सच्चा आशिक। आप देख रहे हो पत्नी के बारे में कुछ गलत नहीं सुन सकता, उसको थप्पड़ मार दिया। और ये बड़ा शॉकिंग था क्योंकि कोई ये एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था, है ना, कि जो बात कही गई थी हो सकता है थोड़ी आपत्तिजनक भी हो, लेकिन इतना क्या कि आपने थप्पड़ मार दिया। बहुत लोगों ने इनकी फिर आलोचना की। विल स्मिथ को हालांकि ऑस्कर दो हज़ार बाईस में बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला, तो एक तो इनने थप्पड़ मारा लेकिन इनको अवार्ड भी मिला, है ना। तो अवार्ड किस चीज के लिए मिला था मैं बता दूं, किंग रिचर्ड एक फिल्म है, किंग रिचर्ड, ये फिल्म भी काम की है, उसमें विल स्मिथ ने सेरेना विलियम्स और वीनस विलियम्स के पिता की भूमिका निभाई। सेरेना विलियम्स और वीनस विलियम्स, अगर आप लोग स्पोर्ट्स से संबंधित लोग हैं, देखते रहते हो न्यूज, तो ये बड़ी महान ये टेनिस खिलाड़ी, दोनों दोनों बहनें हैं और महान टेनिस खिलाड़ी हैं, है ना। तो सेरेना विलियम्स और वीनस विलियम्स, उनके ही पिता का रोल किंग रिचर्ड मूवी ने इन्होंने निभाया, इसके लिए इनको ऑस्कर दो हज़ार बाईस दिया गया, है ना, बेस्ट एक्टर की कैटेगरी में। और तभी इन्होंने थप्पड़ भी मारा, तो ऑस्कर दो हज़ार बाईस का सबसे विवादित मोमेंट यही था। चले नेक्स्ट क्वेश्चन पे आएंगे। वर्तमान में कौन सा देश Asia Pacific Institute of Broadcasting यानी ए आई बी डी का अध्यक्ष है? अब आप बोलोगे सर हमने इस इंस्टीट्यूट का तो नाम ही नहीं सुना, आप इस इंस्टीट्यूट के बारे में क्या पढ़ा रहे हो? तो ध्यान से सुनना, ये इंस्टीट्यूट इसलिए चर्चा में है, एक तो ये यूनेस्को का हिस्सा है। यूनेस्को तो आप सब जानते हो, यूनाइटेड नेशन का जो पार्ट है यूनेस्को, तो यूनेस्को के अंडर एक और विंग है जिसका नाम है और Asia Pacific Institute of Broadcasting Development. Broadcasting का क्या मतलब है? ये इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को और कैसे बेहतर बनाए उस पर देश मिलकर आपस में इस फोरम पे काम करते हैं। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का क्या मतलब होता है? देखो, एक होता है प्रिंट मीडिया, जिसका सबसे अच्छा उदाहरण है आपका न्यूज़पेपर।
आपके समाचार पत्र, प्रिंट मीडिया, समझ भी रहे होगे नाम से। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया मतलब टीवी, रेडियो, है ना, या स्मार्टफोन में जो आप न्यूज़ पढ़ते हो। तो सबसे अच्छा उदाहरण आज के समय पे इंटरनेट, इंटरनेट सबसे अच्छा उदाहरण है इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का। तो सुनिएगा, ये जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है इसको और कैसे बेहतर बनाएं, इसके लिए कुछ दिशा निर्देश और कैसे बनाएं जो देश सभी आपसी में लागू कर सकें, ओवरऑल लागू कर सकें, तो ये AIBD का काम है। और ये क्यों चर्चा में है? क्योंकि भारत इसका अध्यक्ष अभी तक था और भारत के अध्यक्ष के पद का कार्यकाल अब एक वर्ष के लिए बढ़ा दिया गया है। तो भारत अभी तक अध्यक्ष था, अब उसका कार्यकाल एक वर्ष और के लिए बढ़ा दिया गया है। तो वर्तमान में कौन सा देश Asia Pacific Institute of Broadcasting Development का अध्यक्ष है? तो इसका सही जवाब है भारत। वर्तमान में भी वो है और एक साल के लिए इसका कार्यकाल और बढ़ा दिया गया है भारत का। AIBD UNESCO का हिस्सा है, इसकी स्थापना 1977 में हुई। AIBD शामिल देश 26 और हम देखते हैं कि इसका जो मुख्यालय है वो है कुआलालंपुर, मलेशिया। तो कुआलालंपुर, कुआलालंपुर आप सभी बच्चे समझते हैं, कुआलालंपुर है ना। तो कुआलालंपुर जो मलेशिया, वहां पर हम देखते हैं कि इसका मुख्यालय मौजूद है। मलेशिया की राजधानी कुआलालंपुर में इसका मुख्यालय मौजूद है। और करंट इसका अध्यक्ष कौन है? तो करंट इसका अध्यक्ष कौन है? तो भारत करंटली उसका अध्यक्ष है। AIBD का उद्देश्य क्या है? इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का विकास करना इसका उद्देश्य है। मुझे उम्मीद है कि AIBD वाली बात आप सभी बच्चों के दिमाग में फिट बैठ गई होगी। देश की सबसे लंबी नदी क्रूज सेवा किन दो शहरों के बीच में शुरू होगी? क्रूज शिप, अगर आपने सुना हो कभी क्रूज शिप, है ना, तो क्रूज शिप में क्या होता है, बड़ी बड़ी ये शिप होती है जिसमें हम देखते हैं कि अंदर अंदर हम देखते हैं कि इसमें रेस्टोरेंट होता है, इसमें स्विमिंग पूल होता है, इसमें बार होते हैं, इसमें कसीनो होता है, थिएटर होते हैं, मतलब पूरी की पूरी एंटरटेनमेंट दुनिया पूरे इसमें ही रहती है। और लोग कुछ कुछ तो पंद्रह पंद्रह दिन, महीनों महीनों यहाँ पे बिताते हैं। तो क्रूज अब भारत में कई जगहों पर चलती है, लेकिन सबसे लंबा जो डिस्टेंस है क्रूज का, सबसे लंबा जो ट्रैवलिंग डिस्टेंस है क्रूज का, अब वो शुरू होने वाला है कुछ समय में। और कहां से कहां के बीच? तो वाराणसी और बोगीबील, वाराणसी और बोगीबील के बीच में। ध्यान से सुनेंगे तो उत्तर प्रदेश में आप सबको मालूम है, मान लो वाराणसी मैंने लिख दिया, तो उत्तर प्रदेश में मैंने लिख दिया यहाँ पे आपका वाराणसी, ये हो गया वाराणसी, और यहां पर असम आपको दिख रहा होगा तो यहां पर मैंने लिख दिया बोगीबील। क्या लिख दिया? बोगीबील। इन दोनों के बीच में ही, इन दोनों के बीच में ही, इन दोनों के बीच में ही अब एक क्रूज शुरू होगा। तो जो पानी का दोनों के बीच में रास्ता है, क्योंकि आपको मालूम है, नहीं मालूम तो मैं बता दूं, जो बोगीबील है ये असल में ब्रह्मपुत्र नदी के ऊपर है। तो नदी के ऊपर मतलब बोगीबील ब्रिज की बात हो रही है। अगर आपने सुना हो 2018 में, 2018 में प्रधानमंत्री मोदी ने बोगीबील ब्रिज का उद्घाटन किया था और ये देश का सबसे बड़ा रेलवे रोड ब्रिज है। रेलवे रोड का मतलब क्या है कि दोनों ही चीजें यहां पे होती है। ये बोगीबील ब्रिज मैं पहले आपको दिखा देता हूं, ध्यान से सुनना। बोगीबील ब्रिज कहां पर है? आसाम में है। आसाम में कौन सी नदी के ऊपर है? तो ब्रह्मपुत्र। देखो आपको नदी दिख रही है, तो ब्रह्मपुत्र नदी के ऊपर है। और ये रोड और रेल ब्रिज है, यानी रोड कम रेल दोनों ही चीजें इसमें एक साथ हैं। कैसे? नीचे ये जो बीच का हिस्सा आपको दिख रहा है ना, ये वाला जो आपको हिस्सा दिख रहा है, यहां पर ट्रेन चलती है, तो ये नीचे का हिस्सा, ये है ट्रेन का हिस्सा, और ऊपर यहां पर आपको रोड देखने को अलग ही दिख रहा है, मिल रहा है। तो ये आपका रेलवे प्लस रोड ब्रिज है। ये इंडिया का सबसे बड़ा रेलवे प्लस रोड ब्रिज है, बोगीबील ब्रिज। 4.9 किलोमीटर इसकी लंबाई है, 4.9 किलोमीटर।
और एशिया का दूसरा सबसे बड़ा है। तो ये इंडिया का सबसे बड़ा हो गया और एशिया का दूसरा सबसे बड़ा रेल कम रोड ब्रिज हो गया। ये 2018 में मोदी साहब द्वारा इसका उद्घाटन किया गया। अब ध्यान से सुनना है तो आप देख सकते हो नीचे पानी है ब्रह्मपुत्र नदी, तो बस यहीं से शुरुआत होगी आपकी क्रूज की, और वो कहां तक जाएगी, तो वो जाएगी वाराणसी उत्तर प्रदेश तक। तो सर यहां से तो निकल जाएगी, लेकिन ब्रह्मपुत्र तो उस एरिया में नहीं, कोई बात नहीं, ब्रह्मपुत्र से फिर ये गंगा नदी में ये चली जाएगी, एंटर कर जाएगी। कौन? क्रूज। तो क्रूज जो है वो बोगीबील में ब्रह्मपुत्र नदी से मान लो शुरुआत कर रही, फिर आगे बढ़ते बढ़ते कहां जाएगी, फिर वो वाराणसी के लिए जाएगी, और वाराणसी के पास कौन सी नदी है उसके तट पर, तो वो गंगा नदी है। तो ब्रह्मपुत्र और गंगा नदी में चलेगी ये क्रूज, ये सबसे लंबी क्रूज। और इसका डिस्टेंस कितना ट्रेवल करेगी ये, 4000 किलोमीटर का डिस्टेंस ये ट्रेवल करेगी। चले, घोषणा किसने की है? जल मार्ग और जहाज रानी मंत्री जो सर्वानंद सोनोवाल साहब है, उन्होंने घोषणा की है। 2023 में इसकी शुरुआत भी हो जाएगी। चले, बहुत अच्छी बात है, शुरुआत हो जाएगी। नेक्स्ट बात पर अब हम लोग जल्दी से आते हैं, देखते हैं क्या है। हाल ही में देश की दूसरे सबसे बड़ी सीमेंट कंपनी कौन सी बनी है? देश की दूसरी सबसे बड़ी सीमेंट कंपनी तो एक ही व्यक्ति का नाम है जो कि पूरे देश में छाया हुआ है, हर जगह अमीर ये व्यक्ति बनता ही जा रहा है, ये व्यक्ति मान ही नहीं रहा, और इस व्यक्ति का नाम है गौतम अदानी। तो गौतम अदानी साहब ने, गौतम अदानी साहब ने 6.5 बिलियन डॉलर की एक डील की है, 6.5 बिलियन डॉलर की एक डील की है, और एसीसी सीमेंट और अंबुजा सीमेंट को अब इन्होंने अधिग्रहण कर लिया। तो एसीसी सीमेंट और अंबुजा सीमेंट का अधिग्रहण कर लिया गौतम अदानी साहब ने, और गुप्त सूत्रों से पता चला है इस डील के बाद गौतम अदानी बोलते हुए पाए गए कि मैं पूरा देश खरीदेगा। ये इनसे सुना गया, ये सही तो बात है, सब तो खरीद रहे हैं, है ना। तो इनने अब दो सीमेंट फैक्ट्री भी खरीद ली है, अंबुजा और एसीसी, और इसको खरीदने के बाद अदानी ग्रुप का ये जो सीमेंट वाला वेंचर है वो इंडिया में सेकंड हो गया। तो फर्स्ट नंबर पर कौन सा है? तो फर्स्ट नंबर पर है अल्ट्राटेक और सेकंड नंबर पर अदानी ग्रुप का एसीसी प्लस अंबुजा। अब ये एक ही अदानी ग्रुप के पास चला गया। गौतम अदानी कुछ समय पहले दुनिया के दूसरे, सबसे पहले ये दुनिया के तीसरे रईस बने हुए, फिर ये दुनिया के दूसरे रईस बन गए। वाह, इनका पैसा बहुत बढ़ रहा है। और ये पहले एशियाई व्यक्ति हैं, पहले भारतीय तो ऑब्वियस सी बातें हैं ही, पहले एशियाई व्यक्ति हैं जो second richest person of world बने हैं। दुनिया में आज तक कोई एशियाई ऐसा नहीं हुआ, कोई एशिया का व्यक्ति नहीं हुआ जो सेकंड नंबर का रिच बना, लेकिन ये बन गए। सोचो चीन, जापान में, साउथ कोरिया में, ताइवान में बड़े बड़े रईस लोग हैं, मगर तब भी कोई दुनिया का सेकंड नंबर का रईस नहीं बना। सोचो उनके पास कितना पैसा है। और फर्स्ट नंबर का रईस कौन है? तो एलॉन मस्क बाबू हैं अपने, है ना, स्पेस एक्स टेस्ला वाले, वो फर्स्ट नंबर के रईस हैं। चलो इधर ध्यान देंगे, डब्ल्यूटीए चेन्नई ओपन 2022 का एकल खिताब किसने जीता है? तो चेन्नई ओपन 2022 ये टेनिस टूर्नामेंट है, महिलाओं का टेनिस टूर्नामेंट है, और क्वेश्चन बोलता है किसने जीता है? तो लिंडा फ्रुहुविटोवा ने जीता है। किसने जीता है? तो लिंडा फ्रुहुविटोवा ने इसको जीता है। तो लिंडा फ्रुहुविटोवा जी ने इसको जीता है। यहां पर आपके सामने नाम है लिंडा फ्रुविटोवा, आराम से इसको प्रैक्टिस करना। और इनने जीत लिया है चेन्नई ओपन। चेन्नई ओपन इन्होंने जीत लिया। चेन्नई ओपन कहां पर हुआ? चेन्नई ओपन ऑब्वियस सी बात है चेन्नई में हुआ, भारत में हुआ। सिंगल्स विनर 2022।
बाईस। तो देखो लिखा भी है, ये क्या है, महिला टेनिस टूर्नामेंट है चेन्नई ओपन। विजेता तो लिंडा जो है वो चेक गणराज्य यानी चेक रिपब्लिक की है, तो चेक रिपब्लिक जो देश है वहीं की है लिंडा फ्रुहविर्टोवा। और जो उप विजेता है उनका नाम है मैगडा। अरे बाप रे कैसे नाम आ रहे हैं, विजेता का नाम है लिंडा, उप विजेता का नाम है मैगडा, लिंडा मैगडा, कैसे नाम चल रहे हैं। तो ये है चेन्नई ओपन, बाप रे बड़े खतरनाक खतरनाक लोग। लेकिन जो सबसे ज्यादा चर्चा में जो खिलाड़ी रहा है टेनिस में उसका नाम जरूर आपको अभी जानना चाहिए, ध्यान से सुनिएगा, रॉजर फेडरर। रॉजर फेडरर शायद ही कोई टेनिस वाला ऐसा कोई व्यक्ति हो जो टेनिस देखता और उसको इनका नाम नहीं मालूम, तो ऐसा हो ही नहीं सकता। रॉजर फेडरर स्विट्जरलैंड के महान टेनिस खिलाड़ी, उनने हाल ही में रिटायरमेंट ले लिया है। उनके करियर का जो आखिरी मैच था वो अभी कुछ ही दिन पहले हो गया और बड़ा ही इमोशनल फेयरवेल था। उनके भी कई आंसू निकले जो जब उन्होंने स्पीच दी तो आसपास के जो लोग थे, जो खिलाड़ी थे, वो भी रोने लगे। उनके जो साथ में जो खिलाड़ी इतने साल तक खेले, जैसे रफाल नडाल, वो भी मौजूद थे, वो भी खेले। तो रॉजर फेडरर साहब ने टेनिस को अलविदा कह दिया है। इनने 20 ग्रैंड स्लैम टाइटल अपने जीवन में जीते रॉजर फेडरर साहब ने। ये इनके फेयरवेल की ही तस्वीरें हैं। 20 ग्रैंड स्लैम टाइटल इन्होंने जीते और 14 साल तक सबसे ज्यादा ग्रैंड स्लैम टाइटल, जैसे हमारे यहां मान लो कि क्रिकेट में वर्ल्ड कप होता है ना, वैसे ही टेनिस में ग्रैंड स्लैम सबसे बड़ा इवेंट होता है। तो जिस प्रकार ये मैंने आपको कंपैरिजन बता दिया, तो 14 साल तक, 14 साल तक सबसे ज्यादा ग्रैंड स्लैम टाइटल इन्होंने जीते थे। फिर इनको अब बीट कर दिया है, और भी लोग हैं जो आगे निकल गए हैं। आज की तारीख में बात करूं सबसे ज्यादा ग्रैंड स्लैम टाइटल है राफेल नडाल के पास। तो आज सबसे ज्यादा किसके पास है? तो जो राफेल, राफेल विमान की बात नहीं हो रही है भाई, है ना, तो राफेल नडाल जो खिलाड़ी हैं सबसे ज्यादा 22 ग्रैंड स्लैम टाइटल इनके बाद इनके पास है। और इनके बाद सेकंड नंबर पर आते हैं नोवैक जोकोविक। तो नोवैक जोकोविक उनके पास 21 ग्रैंड स्लैम टाइटल हैं और 20 ग्रैंड स्लैम टाइटल किसके पास है? रॉजर फेडरर साहब के पास है, जिन्होंने रिटायरमेंट लिया है। तो ये भी दिमाग में रखेंगे। चलिए, हाल ही में कौन नॉर्थ चैनल को पार करने वाले पूर्वोत्तर क्षेत्र के पहले और सबसे अधिक आयु के भारतीय तैराक बन गए? चलें, इधर एक व्यक्ति का नाम मैं आपको बता रहा हूं। तो यहां पर एक व्यक्ति हमारे सामने एल्विस हजारिका, ये उनकी तस्वीर है। ये नॉर्थ ईस्ट क्षेत्र के जो उत्तर पूर्वी क्षेत्र हैं वहां के हम देखते हैं कि पहले व्यक्ति हैं जिन्होंने नॉर्थ चैनल को पार किया है। किसको पार किया है? नॉर्थ चैनल को पार किया है। नॉर्थ चैनल क्या है? नॉर्थ चैनल ये है, नॉर्थ चैनल इधर आप देखें, और ये स्कॉटलैंड और आयरलैंड जो नॉर्थ आयरलैंड है उसके बीच में है। मैं आपको सभी बच्चों को एक बात बता दूं, अगर आपको ये नहीं मालूम तो देखो क्या होता है ना, क्या होता है ना कि यहां पर आपको यूके यूके देखने को मिल रहा होगा तो परेशान नहीं होना। क्या आप जानते हो एक देश है इंग्लैंड, उसकी राजधानी है लंदन। इंग्लैंड के साथ जब उसके पड़ोस वाला वेल्स जुड़ता है तो इसको ब्रिटेन कहते हैं। इंग्लैंड एक देश है और वेल्स अलग है, वेल्स अलग देश है, लेकिन इंग्लैंड प्लस वेल्स करते हो आप तो ब्रिटेन बनता है। England plus Wales plus Scotland करते हो England plus Wales plus Scotland करते हो तो ग्रेट ब्रिटेन बनता है, और England plus Wales plus Scotland plus North Ireland करते हो तो यूनाइटेड किंगडम पड़ता है। तो देखो मैंने आपको चार चीजें बता दी। सबसे पहले मैंने आपको क्या बताया, सबसे पहले मैंने आपको बताया एक है इंग्लैंड, एक है इंग्लैंड। जब आप इंग्लैंड में, जब आप इंग्लैंड में वेल्स को जोड़ देते हो, जब आप इंग्लैंड में वेल्स को जोड़ देते हो तो क्या बनता है, ब्रिटेन बनता है। जब आप England plus Wales plus Scotland कर देते हो तो क्या बनता है, ग्रेट ब्रिटेन बनता है। जब आप England plus Wales plus Scotland plus Northern Ireland कर देते हो तो यूनाइटेड किंगडम बनता है, यूके बनता है। इसलिए यहां पर यूके लिखा हुआ है, इसलिए मैंने बता दिया, क्योंकि भाई बच्चे बोले सर ये गलत लिखा है, यूके कहां से आ गया, तो ये यूके ही है भाई, यूनाइटेड किंगडम, यूनाइटेड है ना, यूनाइटेड साम्राज्य है। चलो नेक्स्ट बात करें, ये नॉर्दर्न आयरलैंड धमकी भी देता रहता है मैं निकल जाऊंगा, स्कॉटलैंड भी धमकी देता रहता है कि हम यूके छोड़ देंगे, चलता रहता है इनका। चले इधर ध्यान देंगे तो एल्विस हजारिका जो साहब है उन्होंने नॉर्थ चैनल को पार किया है। नॉर्थ चैनल स्कॉटलैंड और नॉर्थ आयरलैंड के बीच में है, ठीक है, ये मैंने आपको पूरी बात बता दी, ठीक है। सबसे अधिक आयु के भारतीय तैराक हैं ये। नॉर्थ चैनल की लंबाई की बात करें तो इक्कीस किलोमीटर नॉर्थ चैनल की लंबाई है, इसको ही इन्होंने पार किया है, ठीक है। और हमने देख लिया कि नॉर्थ ईस्ट के पहले व्यक्ति हैं जिन्होंने ऐसा किया, और इसके अलावा सबसे उम्र दराज भारतीय तैराक भी यही है। कौन है? एल्विस हजारिका साहब। चले तो यहां पर आप देख सकते हो, है ना, तो इनने असमी भाषा में लिखा हुआ है। चलो नेक्स्ट बात करें, 19 से 22 सितंबर 2022 तक ग्लोबल फिनटेक फेस्ट 2022 कहां आयोजित किया गया? ग्लोबल फिनटेक फेस्ट, आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन, फिर रिवीजन करेंगे। ग्लोबल फिनटेक फेस्ट, सबसे पहली बात ये दो शब्द हैं, फिन और टेक। फिन मतलब क्या होता है? फिन मतलब होता है फाइनेंशियल, फाइनेंशियल यानी वित्तीय। टेक मतलब क्या होता है? टेक्नोलॉजी, सिंपल है। तो ऐसी कंपनियां आज दुनिया में सबसे ज्यादा पैसा कमा रही हैं जो कि फाइनेंशियल और टेक्नोलॉजी दोनों के मिश्रण पर काम कर रही हैं। जैसे हम लोग कोई भी उदाहरण ले लें, आप अमेजॉन का उदाहरण ले लो भाई, अमेजॉन क्या एक फिनटेक कंपनी है, टेक्नोलॉजी के माध्यम से वो आपको घर पे बैठे बैठे दिखा देता है कि ये प्रोडक्ट उसके पास है और फिर आप पेमेंट करते हो तो फाइनेंस भी उसमें इन्वॉल्व है। तो फिनटेक, तो फिनटेक का क्या मतलब है कि जो फाइनेंस और टेक्नोलॉजी दोनों का मिक्सचर है, और सबसे ज्यादा पैसा आज दुनिया में यही कंपनियां बना रही हैं, फिनटेक कंपनियां ही बना रही हैं। और दुनिया के जो भी देश हैं जो कि एडवांस्ड इकोनॉमी है, वहां पर फिनटेक का कल्चर बहुत अच्छा है, वहां पर लोग आकर्षित होते हैं, इन्वेस्ट करते हैं। लेकिन भारत में अब ये बना रहे हैं हम लोग देश की सबसे पहली फिनटेक सिटी के रूप में। फिनटेक सिटी मतलब जहां पर सबसे ज्यादा ऐसे स्टार्टअप्स हैं, सबसे ज्यादा स्टार्टअप्स वगैरह आए हैं, तो मुंबई को माना जाता है। आपने एक नाम सुना होगा, Gujarat international finance tech city, GIFT. GIFT असल में डेवलप हो रही है, लेकिन मुंबई काफी यहां पे स्टार्टअप आ चुके हैं, तो इसलिए हम लोग कई जगह देखते हैं कि मुंबई को इंडिया की पहली फिनटेक सिटी माना जाता है। अब इधर ध्यान देंगे, फिनटेक फेस्ट ऑर्गेनाइज किया है, किसने ऑर्गेनाइज किया है? तो फिनटेक फेस्ट ऑर्गेनाइज किया गया है National Payment Corporation of India के द्वारा। तो National Payment Corporation of India के द्वारा ग्लोबल फिनटेक फेस्ट मुंबई में आयोजित हुआ। मुंबई का जो जियो वर्ल्ड सेंटर है, जो कि अंबानी साहब का, यही दोनों लोग तो हैं अंबानी अदानी जो देश चला रहे हैं, हम लोग तो ऐसी जी रहे हैं, हम लोग सांस ले रहे हैं, यही है जो असली में जीवन का मजा ले रहे हैं। जियो वर्ल्ड सेंटर अंबानी का कुछ समय पहले ये इसका इनॉग्रेशन हुआ था, वहीं पर ग्लोबल फिनटेक फेस्ट हुआ।
मुंबई में, ठीक है। फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी और ये दोनों से संबंधित कंपनियों को कहते हैं। उद्देश्य क्या था? एक सतत वित्तीय दुनिया का निर्माण करना, creating a sustainable financial world. चलिए, सस्टेनेबल का मतलब है <clears throat> एक ऐसा फाइनेंशियल वर्ल्ड जिसमें हर प्रकार के जो लोग हैं, जो दूर दराज के भी लोग हैं, जो कि वैसे मेन स्ट्रीम दुनिया से, वैसे मुख्य धारा से जो दूर हो गए, उनको भी हम लेके चलें। अब इसमें जो की तीन की पॉइंट थे वो क्या थे सुनिएगा। तो इस, इस पर्टिकुलर इवेंट में, इस ग्लोबल फिनटेक फेस्ट 2022 में जो की फीचर थे, एक ये था RuPay credit card on UPI. RuPay credit card आपको मालूम होगा, जैसे मास्टर कार्ड, जैसे वीजा, आपके, आप देखना आपके जो बैंक के कार्ड हैं उस पर लिखा रहता है मास्टर कार्ड वीजा, वैसे ही होता है रुपे कार्ड, भारत का कार्ड है रुपे। तो सुनिएगा, रुपे कार्ड को यूपीआई से जोड़ना, इसका मतलब है कि अब क्रेडिट कार्ड को, इसका मतलब है कि जब लोग यूपीआई में पेमेंट करते हैं ना, जैसे भाई आपने कोल्ड ड्रिंक ली, आपने उसका पेमेंट किया, लेकिन क्रेडिट कार्ड रुपे के जोड़ने की बात हो रही है, यानी कि जो लोगों क्रेडिट कार्ड का इस्तेमाल करते हैं, यानी भविष्य में पे करेंगे, क्रेडिट मतलब क्या होता है, उधार, तो जो लोग भविष्य में पे करेंगे अब यूपीआई वहां पर भी सपोर्ट करेगी। तो मान लो आपके बैंक में पैसा नहीं है, आपके अकाउंट में पैसा नहीं है, लेकिन आपने सौ रुपए का दुकान वाले भैया से सामान खरीदा, आपके पास कोई पैसा नहीं है लेकिन क्रेडिट कार्ड है, तो क्रेडिट कार्ड के माध्यम से आप अभी पैसा दे दो और बाद में क्रेडिट कार्ड में जैसे चुकाते हैं वैसे चुका देना। तो RuPay credit card on UPI. Next है यूपीआई लाइट। यूपीआई लाइट एक नई चीज है। यूपीआई लाइट नई चीज इसलिए है, लो वैल्यू ट्रांजैक्शन जितने होंगे, यानी कम वैल्यू के जो ट्रांजैक्शन होंगे उनको अब ऑफलाइन मोड में उसका प्रोसेसिंग हो जाएगा। ऑफलाइन मतलब बिना इंटरनेट के। क्या बात कर रहे हो सर? बिल्कुल। तो यूपीआई लाइट में क्या है, जो लो वैल्यू ट्रांजैक्शन है, छोटे छोटे ट्रांजैक्शन है, बिना इंटरनेट के उपयोग के अब आप पेमेंट कर सकते हो। कुछ दिनों में ये शुरू हो जाएगा, इसको ही हम कह रहे हैं यूपीआई लाइट। खास तौर पे उस सेक्टर को ध्यान में रखना है जहां पर इंटरनेट की व्यवस्था ज्यादा नहीं होती। जैसे मान लो कोई गांव है, जो गांव है तो वहां के लोगों ने भाई क्या बिगाड़ा है, उनको भी मिलना चाहिए कि फैसिलिटी ऑनलाइन पेमेंट की, लेकिन इंटरनेट की समस्या होती है, तो वहां पर ऑफलाइन मोड में भी छोटे मोटे ट्रांजैक्शन हो जाएंगे, इसलिए यूपीआई लाइट अब शुरू किया जाएगा। Bharat bill pay cross border bill payments. Cross border bill payment का मतलब है कि ऐसे लोग जो कि भारतीय हैं लेकिन भारत में मौजूद नहीं है, उनका घर भारत में है, तो वो लोग अब भेज सकते हैं पैसा और वो बिल यहाँ पे भर सकते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर कोई बंदा है जो यूएई गया है, कोई व्यक्ति है जो यूएई गया है, उसकी फैमिली इधर ही है, तो वो वहीं से बैठे बैठे इस यूपीआई के थ्रू वो क्या कर देगा, वो अपना पानी का बिल, बिजली का बिल और ट्रांसपोर्ट का बिल, जो भी बिल है वो जैसे हम लोग भरते तो वो वहीं से बैठे बैठे भर देगा। तो क्रॉस बॉर्डर बिल पेमेंट भी अब शुरू हो गई है। ये इसमें ग्लोबल फिनटेक फेस्ट में ये सब घोषणाएं की गई। चलो, तो यहाँ पे हमने अपनी पूरी चीज को वाइंड अप किया। अब हम लोग जल्दी से रिवाइज करेंगे और रिवाइज करने के बाद क्वेश्चंस को हम लोग क्लास को वाइंड अप करेंगे। रिवीजन बहुत जरूरी है, रिवीजन को कभी नहीं छोड़ना चाहिए। जिस बच्चे ने रिवीजन को हल्के में लिया, एग्जाम ने उसको हल्के में लिया। इधर ध्यान देंगे, सबसे पहला हमारा देखो क्या क्वेश्चन था। तो आज की क्लास की हमने कहानी कहां से शुरू की, आज की क्लास की कहानी हमने यहां से शुरू की कि 24 से 27 सितंबर के क्वेश्चन देखना है। सैफ महिला फुटबॉल चैंपियनशिप 2022 का खिताब किसने जीता? बांग्लादेश ने जीता। छठवां एडिशन था, पहली बार किसी और ने जीता है, हमेशा पांच एडिशन तक भारत ने ही इसको जीता है। ये वाली चीज हमने अच्छे से देख ली। सेकंड क्वेश्चन हमारा क्या था? सेकंड क्वेश्चन देखो हमारा क्या है, तो सेकंड क्वेश्चन था अखिल भारतीय पुलिस जूडो क्लस्टर 2022 कहां आयोजित हुआ? नई दिल्ली में ये आयोजित हुआ और हमने देखा कि इसमें केंद्रीय और राज्य जो पुलिस है वो हिस्सा लेते हैं, ये भी हमने अच्छे से देख लिया। अनुराग ठाकुर साहब ने इसका इनॉग्रेशन किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य ने सीएम द हेसी वेब पोर्टल का आ, को लॉन्च किया है? तो मणिपुर ने किया है, मणिपुर के सीएम ने किया है। यहाँ पे भ्रष्टाचार संबंधी शिकायतें इस वेब पोर्टल पर या हेल्पलाइन नंबर पर लोगों के द्वारा की जा सकती हैं, यही हमने पूरी चीज देखी। चले तो ये हमने देख लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है, कौन सी फिल्म को पंचानवे अकादमी पुरस्कार यानी जिसको ऑस्कर 2023 भी हम कह रहे हैं, वहां पे भारत की ऑफिशियल एंट्री क्या है? तो छेलो शो, ये भारत की ऑफिशियल एंट्री है। कई लोग इससे नाराज हुए, कुछ लोगों को लग रहा था आरआरआर को भेजना चाहिए, वो एक्साइटेड हो गए, लेकिन भेजा गया है छेलो शो को। वर्तमान में कौन सा देश Asia Pacific Institute of Broadcasting का अध्यक्ष है? तो भारत अभी तक अध्यक्ष था और एक साल और के लिए अभी अध्यक्ष बन गया है, एआईबीडी यूनेस्को का हिस्सा है। चलें नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे लंबी नदी क्रूज सेवा किन दो शहरों के बीच में शुरू होगी? तो वाराणसी और बोगीबील। तो जो वाराणसी और बोगीबील है इसके बीच में 4000 किलोमीटर का ये जो पानी का बीच में रास्ता है, वहीं पर सबसे लंबी नदी क्रूज हम लोग चलाएंगे। चलिए ये बात बहुत अच्छी बात है। नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट बात देखो क्या है, बोगीबील ब्रिज तो हमने देख लिया। हाल ही में देश की दूसरी सबसे बड़ी सीमेंट कंपनी कौन सी बनी है? तो जो अदानी समूह है, अदानी समूह है उसने एसीसी और अंबुजा का 6.5 बिलियन डॉलर में अधिग्रहण कर लिया और ये बन गई है सबसे दूसरी सबसे बड़ी कंपनी। सबसे बड़ी कौन सी? अल्ट्राटेक सबसे बड़ी है भारत की सीमेंट कंपनी। फिर हमने बोला डब्ल्यूटीए चेन्नई ओपन 2022 का एकल खिताब किसने जीता है? ये वो नाम है जिसको तुमको प्रैक्टिस करना पड़ेगा। नाम क्या है? लिंडा फ्रुहू विर्टोवा इनका नाम है। नेक्स्ट बात करेंगे, नेक्स्ट बात क्या है, रॉजर फेडरर साहब ने, हमने देखा कि इनका अब हो गया रिटायरमेंट। हाल ही में कौन नॉर्थ चैनल को पार करने वाले पूर्वोत्तर क्षेत्र के पहले और सबसे अधिक आयु के भारतीय तैराक बन गए हैं? तो एल्विस हजारिका साहब बन गए हैं, ये असम के हैं और हमने देखा इन्होंने नॉर्थ चैनल को क्रॉस किया जो स्कॉटलैंड और नॉर्थ आयरलैंड के बीच में आता है, है ना, और इसकी लंबाई इक्कीस किलोमीटर है, लेकिन इतनी उम्र में क्रॉस करना सब निश्चित रूप से बहुत बड़ी बात है। फिर ग्लोबल फिनटेक फेस्ट कहां पर आयोजित किया गया? तो ग्लोबल फिनटेक फेस्ट मुंबई में आयोजित किया गया। यह हमारी क्लास का लास्ट क्वेश्चन था जो हमने अभी डिस्कस कर लिया। चलें, मुझे उम्मीद है कि आपको क्लास अच्छी लगी होगी, है ना। अगर आपको क्लास अच्छी लगी तो निश्चित रूप से इस वीडियो को उन तमाम लोगों तक पहुंचाएं जहां पे आपको लगता है कि उनको भी इससे फायदा पहुंचना चाहिए। चलें, आप अपना अपना जो फीडबैक है वो हमको हमारे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, आपको वीडियो कैसी लगी। हमारा COCO यूपीएससी नाम का भी चैनल है जहां पर यूपीएससी से संबंधित हम लोग Current Affairs की वीडियो डिटेल्ड एनालिसिस के साथ डालते हैं, तो आप वो वीडियो भी ज़रूर, वो चैनल को भी उतना ही प्यार दें जो आपने मेन चैनल को दिया है। मुझे उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। आप सभी बच्चों का thank you. आप सभी जा सकते हैं। Okay, bye bye, see you again.